नींबू के इस पौधे की सारी पत्तियाँ सूख कर गिर गई हैं और पौधा भी सूखने लगा है। कुछ महीने पहले ये एकदम हरा भरा था। इसके बाद इसमें लीफ कर्ल यानी पत्तियाँ मुड़ने वाली बीमारी हो गई थी। गमले के ड्रेनेज वाले छेद बंद होने की वजह से इसमें नीचे की मिट्टी गीली बनी रही और ओवर watering की वजह से इसमें Root rot यानी जड़ गलाने वाली फंगस भी लग गई है। पहली नजर में देखने पर लगता है कि यह पौधा मर चुका है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर आप सही ट्रीटमेंट टेक्निक्स जानते हैं तो इस मरते हुए पौधे को भी आप बड़ी ही आसानी से बचा सकते हैं और दोबारा हरा भरा और घना बना सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने मरते हुए नींबू के पौधे को बचा सकते हैं और आप वो कौन सी गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से पौधा मर जाता है। नींबू के पौधे और दूसरे हाउस प्लांट्स में कौन-कौन सी बीमारियाँ लगती हैं और उनका असरदार ट्रीटमेंट्स कैसे किया जा सकता है। वीडियो के आखिर में मैं आपको ऐसी पाँच ट्रिक्स बताऊँगा जिससे आपके पौधे साल भर हेल्दी रहेंगे और फलते फूलते रहेंगे। अगर आपके घर पर भी अक्सर पौधे सूख जाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए इसे बिना स्किप किए आखिर तक देखें जिससे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसे प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। इससे वीडियो की एंगेजमेंट और रीच बढ़ती है और ये ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुँच पाता है। इससे मुझे भी नए-नए वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूँ शिरीष और आप देख रहे हैं bonsai एंड Gardening Zone. आप nursery से एकदम हेल्दी और हरा भरा पौधा अपने घर लेकर आते हैं। कुछ महीनों तक तो वो हेल्दी रहता है और अच्छी तरह से फलता फूलता रहता है, पर अचानक पौधा बीमार होकर धीरे धीरे सूखने लगता है। आप इसकी वजह समझ नहीं पाते और अपने पौधे को मरने से बचाने के लिए और ज्यादा पानी देने लगते हैं। इस तरह की ओवर watering से पौधा और तेजी से सूखने लगता है और कुछ ही दिनों में मर जाता है। ऐसा ज्यादातर गर्मियों और बरसात के मौसम में होता है। अगर आप gardening के शौकीन हैं तो आप में से ज्यादातर लोगों के साथ कभी ना कभी ऐसा जरूर हुआ होगा। दोस्तों, पौधों के अचानक सूखना शुरू होने की कई वजह हो सकती हैं, जैसे repotting शॉक, खराब मिट्टी, बेहद तेज धूप या धूप न मिलना, ज्यादा या कम पानी देना, nutrition की कमी या कोई बीमारी। इनमें से सबसे कॉमन रीजन है ओवर watering. मेरे इस नींबू के पौधे के साथ भी बिल्कुल यही हुआ है। ओवर watering और poor soil की वजह से इसमें Root rot हो गया है। अगर इस पौधे को मैंने ऐसे ही छोड़ दिया तो कुछ ही दिनों में ये पूरी तरह से सूख जाएगा। तो अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप अपडेट्स के साथ लाइव डेमोन्स्ट्रेशन करके सिखाऊँगा कि कैसे इस नींबू के पौधे या दूसरे किसी भी मरते हुए पौधे को दोबारा रिवाइव करके हरा भरा और हेल्दी बनाया जा सकता है।
ये पौधा सूख रहा है, लेकिन हमें सबसे पहले ये चेक करना है कि क्या इसकी ब्रांच अंदर से ग्रीन है या नहीं। अगर सारी ब्रांचेस अंदर से सूख चुकी हैं तो इसका मतलब पौधा मर चुका है और इसे बचाया नहीं जा सकता। लेकिन अगर ब्रांचेस अंदर से ग्रीन हैं तो इसे बचाया जा सकता है। मोटी ब्रांच में इस तरह से नाखून लगाकर देखने पर मालूम पड़ता है कि ये ब्रांच अभी भी सूखी नहीं है। अब मैं ऊपर से नीचे की तरफ शार्प कटर से ब्रांचेस को इस तरह से काटता जाऊंगा। ये ब्रांच ऊपर से सूखी हुई है। अब इसके थोड़े नीचे से काटते हैं। अभी भी डेड ब्रांच है। थोड़ा और नीचे से कट लगाते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये ब्रांच अंदर से ग्रीन है, इसका मतलब इस पौधे को बचाने के हाई चांसेस हैं। अब सबसे पहले मैं आसपास की सूखी ब्रांचेस की कटिंग कर देता हूं। अब हमें चेक करना है कि इसकी जड़ें हेल्दी हैं या Root rot के कारण गल गई हैं। इसके लिए पौधे को गमले से सावधानी से बाहर निकालना है। मैंने इसमें दो दिनों से पानी नहीं दिया है, इससे मिट्टी थोड़ी सूख जाती है और पौधा गमले से आसानी से बाहर आ जाता है। दोस्तों, एक बात मैं आपको और बताना चाहूंगा कि इस तरह का रूट ट्रीटमेंट गर्मी के दिनों में बिल्कुल नहीं करना है। इसके लिए बरसात का मौसम या फरवरी से लेके अप्रैल का महीना बेस्ट होता है। पौधे को इसकी रूट बॉल सहित बाहर निकाल लिया है। देखिए, इसके रूट बॉल में फंगस इंफेक्शन हुआ है। अब जड़ों के आसपास से थोड़ी बहुत मिट्टी हटा दीजिए, पर ध्यान रहे कि नाजुक फीडर रूट्स डैमेज न हो। अब हमें रूट बॉल से बिना रूट डैमेज किए पुरानी मिट्टी को पूरी तरह से साफ करना है और इसका बेस्ट तरीका होता है रूट बॉल को कुछ देर के लिए पानी में डुबोकर छोड़ देना। पंद्रह मिनट बाद जड़ों से पूरी तरह से मिट्टी हट गई है। अब एक बार और इसे साफ पानी से धो लेंगे, क्योंकि हमें पुरानी इन्फेक्टेड मिट्टी को पूरी तरह साफ करना है। दोस्तों, रूट्स साफ हो चुकी हैं। अब आपको ये ऑब्जर्वेशन करना है कि इसकी जड़ें गल रही हैं, सौगी या नरम पड़ रही हैं या नहीं। ये जो सफेद रूट्स आप देख रहे हैं, ये हैं हेल्दी फीडर रूट्स और इन्हीं की मदद से पौधा दोबारा रिवाइव हो सकता है। इसकी काफी सारी जड़ें सड़कर काली हो गई हैं, इसका मतलब जड़ों में फंगस इन्फेक्शन है। शार्प कटर को सैनिटाइज करके सभी सड़ी गली रूट्स को काट दीजिए। ये मोटी रूट भी नरम पड़ गई है और गल रही है, इसे भी काट दूंगा। मैंने सभी गली हुई और इन्फेक्टेड रूट्स को काट दिया है और हेल्दी रूट्स को छोड़ दिया है। लेकिन अगर हमने इसे ऐसे ही दोबारा मिट्टी में लगा दिया तो बची हुई रूट्स भी फंगस के कारण सड़ जाएंगी। इसलिए अब मैं इसका एंटी फंगल ट्रीटमेंट करने जा रहा हूं।
Root rot को हेल्दी जड़ों तक फैलने से रोकने के लिए आपको चाहिए hydrogen peroxide three percent. Hydrogen peroxide होता है H2O2। इसमें हाइड्रोजन के साथ साथ एक्स्ट्रा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल होते हैं। हाइड्रोजन पेरोक्साइड सॉइल में एब्जॉर्ब होकर ऑक्सीजन रिलीज करता है, पौधे के रूट सिस्टम को हेल्दी रखता है, हाइड्रोजन फंगस को बढ़ने से वहीं रोक देता है और एक्स्ट्रा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल नई रूट्स की ग्रोथ में मदद करता है। ये कोई हार्मफुल केमिकल नहीं है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड 3% पौधों के लिए बिल्कुल सेफ होता है और इसीलिए gardening और ऑर्गेनिक फार्मिंग में भी इसका काफी इस्तेमाल होता है। पौधों के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड के बेनिफिट्स जानने के लिए गूगल कीजिए। हाइड्रोजन पेरोक्साइड आपको किसी भी दवा की दुकान पर बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा। दो लीटर पानी में 20 ml hydrogen peroxide 3% मिला रहा हूं क्योंकि मेरा प्लांट बड़ा है। अगर आपका पौधा छोटा है तो एक लीटर पानी में 20 ml मिला सकते हैं। इसके बाद इसमें मिलाना है एक चम्मच साफ फंगिसाइड पाउडर। आप किसी भी तरह का फंगिसाइड पाउडर यूज कर सकते हैं। जड़ों को इस पानी में डुबाकर 15 मिनट तक छोड़ना है। अगर आपका पेड़ जमीन में लगा है और इसी तरह से अचानक सूखने लगा है तो इसी तरह का दो लीटर एंटीफंगल पानी बनाकर पेड़ के एक फुट दायरे में हल्की हल्की खुदाई करके हर पंद्रह दिन में एक बार डालिए। पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब मैं इस पौधे को नई मिट्टी में रिपोर्ट कर दूंगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस पुराने गमले के सभी छेद रूट्स और मिट्टी ने बंद कर दिए थे। अब गमले से सारी कंटेमिनेटेड मिट्टी को निकालकर इसे डिटर्जेंट या ब्लीच के पानी से अच्छी तरह से धोना है। पुरानी मिट्टी को दोबारा यूज नहीं करना है, वरना दोबारा फंगस लग जाएगी, क्योंकि इन्फेक्टेड मिट्टी में वायरस और पैथोजेंस कई सालों तक मौजूद रह सकते हैं। पॉट को अच्छी तरह से धो लिया है। मिट्टी से ड्रेनेज होल्स दोबारा ब्लॉक न हो, इसलिए मैं इस पर कोको फाइबर यानी नारियल के रेशों को रख रहा हूं। अब इस पर पतली सी लेयर बारीक पत्थरों की या कंकरों की डाल देते हैं। ये ड्रेनेज होल से पानी के साथ मिट्टी को बहने से रोकती हैं। नींबू के बीमार पौधे को लगाने के लिए मैंने ऐसी मिट्टी तैयार करी है जिसमें पानी ज्यादा देर तक नहीं रुकेगा। इसके लिए मैंने 50% रेत और 50% नई मिट्टी मिलाई है। फिलहाल इसमें किसी तरह का खाद या कंपोस्ट नहीं मिलाना है, जिससे मिट्टी एकदम पोरस रहे और नई रूट्स की ग्रोथ अच्छे से हो। अब गमले में इस सॉइल मिक्स को आधे से ज्यादा भर लीजिए। पौधे को एंटीफंगल सॉल्यूशन से निकालकर तुरंत लगाइए। मैं इसकी जड़ों के आसपास भी थोड़ा फंगिसाइड पाउडर डाल रहा हूं, इससे Root rot पूरी तरह से खत्म हो जाएगा।
अब पौधे में भरपूर पानी दीजिए। हमें इसमें तब तक पानी देते रहना है जब तक ड्रेनेज होल से पानी बाहर न निकलने लगे। आप देख सकते हैं मिट्टी इतनी वेल ड्रेन्ड है कि पानी तुरंत बाहर निकल रहा है। watering के बाद हमें गमले को ऐसी जगह पर रखना है जहाँ इसे सुबह की तीन चार घंटे की धूप मिल सके और बाकी समय ये शेड में रहे। दोस्तों, OVERWATERING के कारण ही ये नींबू का पौधा खराब हुआ है, इसलिए अब आपको एक बात का ध्यान रखना है कि अगली बार इसमें तभी पानी देना है जब उंगली से छूने पर ऊपर की एक इंच की मिट्टी सूखी लगे। जिन पौधों में पत्तियाँ नहीं होती हैं उनकी मिट्टी जल्दी नहीं सूखती, इसलिए अगर मिट्टी गीली हो तो पानी मत दीजिए, वरना पौधा रिवाइव नहीं हो पाएगा। नींबू के इस पौधे की repotting किए हुए आज 48 दिन हो गए हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें दोबारा नई पत्तियाँ आना शुरू हो गई हैं। इसका मतलब मिट्टी में नई रूट्स निकलने लगी हैं। दोस्तों, ये पौधा मरने की कगार पर खड़ा था, लेकिन एंटी फंगल ट्रीटमेंट के बाद अब ये दोबारा रिवाइव हो गया है। इसे फ्रूटिंग शुरू करने लायक हरा भरा और हेल्दी होने में एक से डेढ़ साल या कभी-कभी इससे भी ज्यादा समय लग सकता है। ये डिपेंड करता है कि पौधा कितना डैमेज हुआ। नब्बे दिनों के बाद इसमें फूल आना शुरू हो गए हैं, पर ये फूल गिर जाएँगे क्योंकि पौधा अभी पूरी तरह से रिकवर नहीं हुआ है। अब मैं इसकी पतली, कमजोर और लंबी ब्रांचेस की कटिंग कर दूँगा। ऐसा करने से इसमें नई साइड ब्रांचेस निकलेंगी और पौधा घना होने लगेगा। दस महीने बाद पौधा काफी घना और हरा भरा हो गया है और इसमें दोबारा फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। बारह महीनों बाद ज्यादातर फूल फ्रूट्स में कन्वर्ट हो गए हैं। सत्रह महीनों बाद पूरा पौधा फलों से भर गया है। दोस्तों, इसी तरह से आप सिर्फ नींबू ही नहीं बल्कि किसी भी तरह के मरते हुए पौधे को बचाकर दोबारा हरा भरा और हेल्दी बना सकते हैं। बोगनविलिया का मेरा ये हाइब्रिड प्लांट भी लगभग सूख चुका था। इसकी सारी सड़ी गली जड़ें काटकर इसे भी मैंने हाइड्रोजन पेरोक्साइड में ट्रीटमेंट किया। कुछ दिनों बाद इस पौधे में भी दोबारा नई ग्रोथ शुरू हो गई। इसी मेथड से मैंने अपने हिबिस्कस यानी गुड़हल के मरते हुए पौधे को रिवाइव किया था, जिस पर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया था। अगर ये वीडियो आपने मिस कर दिया है तो ऊपर दिख रहे आई बटन पर क्लिक कीजिए। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में भी मैं दे रहा हूँ। Root rot के अलावा पौधा सूखने के और भी कई कारण होते हैं। कुछ पौधे हार्डी स्पीशीज होते हैं तो कुछ नाजुक वेराइटीज के होते हैं। कुछ पौधों के पत्ते सर्दियाँ आते ही अपने आप पीले होकर गिर जाते हैं और ग्रोइंग सीजन में दोबारा निकल आते हैं। ये पौधे का एक नेचुरल प्रोसेस होता है, तो इसका मतलब पत्ते सूखकर गिरने का हमेशा ही ये मतलब नहीं है कि आपका पौधा बीमार ही है। हर प्लांट जब बीमार होता है तो वो प्रॉब्लम्स के सिग्नल्स देता है। आपको बस इन साइंस को पहचानना सीखना है।
ज्यादातर मामलों में आपका पौधा बहुत ज्यादा पानी दिए जाने के कारण ही बीमार होता है। अक्सर लोग सभी पौधों को एक साथ रोजाना या कभी-कभी दिन में दो बार पानी देते हैं। ऐसे में जिन पौधों को रोजाना पानी की जरूरत है वो तो हेल्दी रहते हैं, पर इस तरह के एडीनियम जैसे पौधे जिसे हफ्ते दस दिन में एक बार पानी की जरूरत होती है, अगर इसमें मैंने रोज पानी दिया तो इसके कॉडेक्स में फंगस लग जाएगी और पौधा इस तरह से सूख जाएगा। इसलिए किसी भी पौधे को कितना पानी देना है इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए। जब पत्तियों के किनारे इस तरह से ब्राउन होने लगे तो समझ जाइए कि आप पौधे में पानी ज्यादा दे रहे हैं। जब तक पौधे में नई ग्रोथ न निकलने लगे तब तक बीमार पौधे को खाद नहीं देना है। ओवर watering के कारण बीमार हुए पौधे को हल्की धूप में रखें। पौधों में पानी तभी दें जब छूने पर मिट्टी सूखी महसूस हो। कई बार गर्मियों के मौसम की तेज धूप पत्तियों को झुलसा देती है और पत्ते ब्राउन होकर गिर जाते हैं। सभी पौधों की धूप की रिक्वायरमेंट अलग-अलग होती है। कुछ पौधे धूप में ही पनपते हैं, जबकि पीस लिली या मनी प्लांट जैसे कुछ पौधे तेज धूप सहन कर ही नहीं सकते। इसलिए आपको ये जानना भी जरूरी है कि किस प्लांट को कितनी धूप चाहिए, फिर इसी हिसाब से पौधे को रखने के लिए कम धूप वाली या ज्यादा धूप वाली जगह तय करनी चाहिए। कई व्यूअर्स ने मुझसे ये सवाल पूछा कि वो nursery से हेल्दी प्लांट लेकर आते हैं, पर घर आने के बाद रिपोर्ट करने के कुछ ही दिनों में पौधा क्यों सूखने लगता है। दोस्तों, कुछ पौधों की जगह बदलने, नए गमले में लगाने, रूट डैमेज होने या चिकनी और खराब मिट्टी में रिपोर्ट करने से पौधा शॉक में चला जाता है और अपनी पत्तियां गिरा देता है और सूख जाता है। इससे बचने के लिए हमेशा nursery से पौधा लाकर कुछ दिनों के लिए अपने गार्डन के सेमी शेड एरिया में रखें, ओवर watering न करें। कुछ दिनों बाद जब पौधा नए एटमॉस्फेयर के हिसाब से अडॉप्ट हो जाए तो वेल ड्रेन्ड और nutrition से भरपूर मिट्टी में इसे रिपोर्ट कर दीजिए। बगीचे के कुछ पौधों पर अक्सर mealybug, aphids, thrips, spider mites, white flies और लीफ माइनर जैसे कॉमन पेस्ट लग जाते हैं। इसमें से थ्रिप्स और व्हाइट फ्लाइज के कारण पौधों में लीफ कर्ल वायरस यानी मरोड़िया रोग फैल जाता है, क्योंकि ये वायरस के कैरियर्स होते हैं, जिससे नई पत्तियां मुड़ी हुई आती हैं। समय पर इसकी पहचान करने से ज्यादातर कॉमन पेस्ट से छुटकारा पाना बहुत आसान है। एक लीटर पानी में पांच एम एल नीम ऑयल मिलाएं और हर पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे करें। वायरस से बीमार हुए पौधे की ग्रोथ रुक जाती है और आखिरकार पौधा मर जाता है। वायरस से पूरी तरह से इन्फेक्टेड प्लांट को बचाया नहीं जा सकता है। दूसरे पौधों में इन्फेक्शन फैलने से रोकने के लिए इन्फेक्टेड पौधे को उखाड़कर जला दीजिए। साथ ही उस मिट्टी को भी दोबारा यूज न करें, क्योंकि पैथोजेंस और वायरस उस मिट्टी में सालों साल जिंदा रह सकते हैं।
पौधों को बढ़ने और फलने फूलने के लिए पोषक तत्वों की जरूरत होती है। जमीन में लगे पौधे ज्यादातर पोषक तत्व जमीन से ले लेते हैं, पर गमले में लगे पौधे में ऐसा नहीं हो पाता, इसलिए इन्हें समय समय पर nutrition देना पड़ता है। नहीं तो पोषक तत्वों की कमी से पौधे की ग्रोथ रुक जाती है, पत्तियों में इस तरह से पीलापन दिखने लगता है। अगर पत्तियां इस तरह से बीच से पीली पड़ती हुई दिख रही हैं तो गमले के किनारे से थोड़ी मिट्टी हटाकर एक चम्मच मैग्नीशियम सल्फेट या एप्सम सॉल्ट डालिए। मीडियम साइज के गमले में महीने में एक बार दो मुट्ठी अच्छी तरह से सड़ी हुई गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट डालकर मिट्टी को ढीला कर लें। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी पूरी करने के लिए महीने में एक बार एक चम्मच सीवीड एक्सट्रैक्ट ग्रेन्यूल्स या बायोजाइम ग्रेन्यूल्स मीडियम साइज के गमले में डालिए। ये सब चीजें आपके आसपास की किसी भी एग्रीकल्चर स्टोर पर मिल जाएगी, ना मिले तो अमेज़न डॉट कॉम पर भी ये सब कुछ अवेलेबल है। दोस्तों, ज्यादा खाद देने से भी पौधा सूख जाता है, इसलिए ओवर फर्टिलाइजेशन या केमिकल खाद देने से हमेशा बचना चाहिए। अक्सर लोग पौधे को कई सालों तक एक ही गमले में लगे रहने देते हैं। इससे जड़ें पॉट के अंदर चारों ओर लिपट जाती हैं और ड्रेनेज होल से बाहर निकलने लगती हैं और इससे धीरे-धीरे पौधा बीमार होने लगता है। इसे रूट बाउंड होना कहते हैं। जब जड़ें इस तरह गमले की मिट्टी के ऊपर दिखना शुरू हो जाएं या नीचे से इस तरह से बाहर निकलने लगें तो समझ जाइए कि गमले में जड़ें फैलने के लिए जगह खत्म हो गई है और पौधे को किसी बड़े गमले में ट्रांसप्लांट करने की जरूरत है। पौधे को सावधानी से पॉट से बाहर निकालकर रूट बॉल के आसपास की थोड़ी मिट्टी अलग कर लें। लंबी और मोटी जड़ों को काट दें। पिछले गमले से थोड़ा बड़ा गमला लें। अब थोड़ी मोटी रेत या कंकड़ डालें और इसमें वेल ड्रेन्ड और न्यूट्रिएंट रिच मिट्टी डालकर पौधे को लगा दें। हर एक या दो साल में पौधे की repotting करने से पौधा हमेशा हरा भरा बना रहता है। repotting बरसात या स्प्रिंग सीजन में करना चाहिए। मिट्टी या सीमेंट के गमले में पौधों को लगाना बेस्ट ऑप्शन होता है। प्लास्टिक के गमले के बजाय मिट्टी के गमले में पौधा ज्यादा हेल्दी रहता है। बहुत से नए-नए गार्डनर्स अक्सर पौधों के लाइफ स्पैन को नहीं जानते और अपने फूलों सब्जियों के पौधों को अचानक सूखता देख कारण समझ नहीं पाते। बहुत से सब्जियों और फूलों के पौधे सीजनल होते हैं और कुछ महीनों तक फल या फूल देने के बाद उनकी लाइफ पूरी हो जाती है और वो अपने आप सूखने लगते हैं। ये एक नेचुरल प्रोसेस है और इन पौधों को नहीं बचाया जा सकता, इसलिए इन्हें बचाने की कोशिश नहीं करना चाहिए। अक्सर गार्डनिंग लवर्स अपने पौधों से प्यार करते हैं और अपने फेवरेट प्लांट को मरता हुआ देखकर समझ ही नहीं पाते कि ऐसा क्यों हो रहा है। किसी मरते हुए पौधे को बचाने के लिए आपको उसकी प्रॉब्लम्स को समय पर पहचानना जरूरी होता है।
इसमें लापरवाही या टाल मटोल बिल्कुल नहीं करना चाहिए, लेकिन कई बार प्लांट को बचाना पॉसिबल नहीं होता है। जैसे ये अजेलिया का प्लांट जिसे मैंने एक हजार रुपए में खरीदा था, शुरुआत में तो ये जबरदस्त फ्लावरिंग कर रहा था, लेकिन नर्सरी वाले ने इसे चिकनी और खराब मिट्टी में लगा रखा था और मुझे इसे रिपोर्ट करने का समय नहीं मिला। पुअर सॉइल के कारण इसमें Root rot हो गया। हालांकि मैंने इसका ट्रीटमेंट किया है, फिर भी इसे बचाना मुश्किल है। अगर सभी कोशिशों के बाद भी इस पौधे की तरह आपका प्लांट भी रिकवर नहीं हो रहा तो बेहतर यही होगा कि ऐसे पौधे पर अपना समय और कोशिशें बर्बाद न करें और किसी नए प्लांट से एक नई शुरुआत करें। अपनी gardening रिलेटेड किसी भी प्रॉब्लम के बारे में मुझसे डायरेक्ट चैट करने के लिए मुझे प्लीज instagram पर फॉलो करें। instagram का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में दे रहा हूं। और यह है आज का कमेंट ऑफ द वीक।
तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। मेरे इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। नए-नए वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and keep on gardening.